नारायण शुरुआत करेंगे खबरों की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दुनिया में फिर से एक बार डंका बजा है। टाइम पत्रिका द्वारा जारी दो हज़ार इक्कीस के सौ सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जगह मिली है। पीएम मोदी के अलावा पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अदार पूनावाला को भी टाइम्स ने सबसे प्रभावशाली लोगों की लिस्ट में जगह दी है।
का बीजेपी का अपना कार्यकर्ता है या अपना गढ़ है या अपने लोग हैं, ये वहाँ तक वैक्सीन पहुँचा रहे हैं, उन लोगों तक सबसे पहले वैक्सीन पहुँचा रहे हैं। तो अभी वैक्सीन का तो उनका एक एक मुद्दा बना रहे हैं, जैसे अयोध्या राम मंदिर का मुद्दा है ना, ऐसे इन्होंने वैक्सीन को भी एक मुद्दा बना लिया।
टाइम्स ने बुधवार को दो हज़ार इक्कीस के सौ सबसे प्रभावशाली लोगों को अपनी वार्षिक सूची में रखा है। नेताओं की इस वैश्विक सूची में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन,
अच्छा, अपने लोगों तक वैक्सीन पहुंचा रहे तो अखिलेश भैया को वैक्सीन कैसे लग गई?
नहीं नहीं ऐसा
उपराष्ट्रपति कमला हैरिस, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, ड्यूक और Duchess of Sussex Prince Harry और मेगन, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को शामिल रखा है। इस लिस्ट में आतंकी संगठन तालिबान के राजनीतिक चेहरे मुल्ला अब्दुल गनी बरादर का भी नाम है। इसके अलावा इनोवेटर्स में एलन मस्क का नाम भी शामिल है। वहीं रूस में पकड़े गए पुतिन विरोधी कार्यकर्ता एलेक्सी नवाल्नी और गायिका ब्रिटनी स्पीयर्स को भी प्रभावशाली लोगों की सूची में
तो पहले किसी को पता ही नहीं था कि कहाँ से कैसे क्या आ रही है, ठीक है। फिर पैसे से लग रही थी, फिर उसके बाद में फ्री लगी।
पैसे से तो कभी नहीं लगी।
नहीं नहीं स्टार्टिंग में फ्री लगी थी, ढाई ढाई सौ रुपये लिए थे, स्टार्टिंग में पैसे से लगी थी।
जगह दी गई है। यानी ये कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का डंका जो है सिर्फ भारत ही
वो प्राइवेट अस्पतालों में।
हाँ तो सर आई थी, पहले प्राइवेट ही आई थी।
नहीं विदेशों में भी लगातार बजता हुआ नजर आता है।
तो वो ये था कि हमारा जो अपना वो है, अब हमने कोशिश की लगाने की, तो उस टाइम किसी के पास ढाई सौ क्या, मैं कह रहा हूँ जब कोरोना काल के बाद में तो लोग बिल्कुल ही परेशान, खाने तक
दरअसल टाइम्स पत्रिका में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जगह मिली है। टाइम्स पत्रिका ने अपनी वार्षिक पत्रिका निकाली
इनके
के लिए भी
थी जिसमें
आसपास
परेशान हो गए थे।
सौ ऐसे
आतंकी भी रह रहा है, तो क्या
वैक्सीन क्या खा के लगवाएंगे जब जाके कुछ उन्होंने सरकार अखिलेश जी जो हैं हमारे, उन्होंने इस तरह की बात की होगी कि वैक्सीन मत लगवाओ, अगर पैसे से लग रही है तो अगर देश की सुरक्षा चाहते हैं मोदी जी तो उसके लिए पब्लिक को सेवा दें या फ्री कराएं, कुछ कराएं।
प्रभावशाली लोगों के नाम थे जो दुनिया में बेहद शक्तिशाली हैं, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी जगह दी गई है। पीएम मोदी के अलावा पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के मुख्य कार्यकारी अधिकारी
इनके
अच्छा, आप पता नहीं
अदार
आसपास आतंकी
कौन से परिप्रेक्ष्य में
पूनावाला को भी
भी रह रहा
ये बात कर रहे हो, लेकिन भारत ने दुनिया की सबसे
टाइम्स ने सबसे प्रभावशाली लोगों
तो क्या
बड़ी आबादी को सबसे ज़्यादा
की लिस्ट में जगह दी है।
इस तरह से देखा
टाइम्स ने
वैक्सीन लगाई है।
जाए तो
बुधवार को दो हज़ार इक्कीस के सौ सबसे प्रभावशाली लोगों को अपनी वार्षिक सूची में रखा है। नेताओं की इस वैश्विक सूची में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन, उपराष्ट्रपति कमला हैरिस, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, ड्यूक और Duchess of Sussex Prince Harry, Meghan of America के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को भी लिस्ट में रखा गया है। इसके अलावा सबसे ज्यादा जो फोकस किया जा रहा है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर, दूसरा जो है वो है आतंकी संगठन तालिबान के राजनीतिक चेहरे मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, क्योंकि उसको भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है। ऐसे तमाम नाम जो है वो सामने आए हैं। इसके अलावा गायिका यानी कि सिंगर ब्रिटनी स्पीयर्स को भी प्रभावशाली लोगों की सूची में जगह दी गई है।
गुजरात में आज दोपहर डेढ़ बजे भूपेंद्र पटेल के मंत्रिमंडल का शपथ ग्रहण समारोह होगा। खबर कैबिनेट में शामिल रहे मंत्रियों को हटाया जा सकता है, ऐसी जानकारी मिल रही है और इस वजह से शपथ ग्रहण समारोह बुधवार को बार बार टलता रहा। पहली बार विधायक बने भूपेंद्र पटेल ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है, लेकिन अब मंत्रियों की शपथ पर पेंच फिलहाल फंस गया है। पहले मंत्रियों का शपथ ग्रहण समारोह बुधवार दोपहर में होना था, जैसा कि जानकारी मिली थी, फिर इसे शाम तक के लिए टाल दिया गया। अब शपथ ग्रहण के लिए आज दोपहर डेढ़ बजे का वक्त तय किया गया है। दरअसल नए सी एम भूपेंद्र पटेल पूरे मंत्रिमंडल में बदलाव चाहते हैं। इसको लेकर गुजरात बी जे पी में तनातनी तेज हो गई है। बड़ी खबर यह है कि मंत्रिमंडल में नए चेहरों को प्राथमिकता दी जाएगी। महिलाओं की संख्या भी बढ़ाई जा सकती है। जातीय समीकरण को बिठाने के साथ साथ साफ सुथरी छवि के नेताओं को तवज्जो देने का प्लान भी है। विजय रूपाणी के इस्तीफे के बाद बी जे पी के दिग्गज नेता नितिन पटेल, भूपेंद्र सिंह चुडासमा, आर सी फाल्दू और कौशिक पटेल के सियासी भविष्य को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। ये चारों ही गुजरात बी जे पी के पुराने चेहरे हैं और इन्हीं पर दाव फंसा हुआ है। सबसे बड़ा सवाल पूर्व डिप्टी सी एम और कद्दावर नेता नितिन पटेल को लेकर है, जो इस बार भी सी एम बनने की रेस में पिछड़ गए। भूपेंद्र पटेल और नितिन पटेल दोनों पाटीदार समुदाय से हैं। सी एम और डिप्टी सी एम दोनों ही पद एक ही समाज को देने की संभावना कम ही है। खबर यह है कि सभी पुराने मंत्रियों को हटा दिया जाएगा। भूपेंद्र पटेल सरकार की नई कैबिनेट में छब्बीस से सत्ताईस मंत्रियों को मंत्री पद की शपथ आज दिलाई जा सकती है। करीब पंद्रह महीने बाद बी जे पी के सिर के ताज गुजरात में चुनाव है और ऐसे में बी जे पी आलाकमान किसी भी हाल में कोई रिस्क नहीं लेना चाहता और पुराने मंत्रियों को हटाकर सरकार की नई छवि पेश करना रणनीति का हिस्सा होगी। हाईकमान को उम्मीद है कि देर सवेर ये विरोध भी थम जाएगा और सब मिलकर भूपेंद्र पटेल के नेतृत्व में जोर शोर से काम करना शुरू कर देंगे। पंद्रह महीनों बाद गुजरात में चुनाव होने हैं, ऐसे में नया मुख्यमंत्री गुजरात को दिया गया है, लेकिन मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर पेच फंसा हुआ है। कल भी शपथ ग्रहण समारोह था मंत्रियों का, लेकिन नहीं हो पाया, बार बार टाइमिंग चेंज होती रही। लेकिन आज बताया जा रहा है कि करीब डेढ़ बजे मंत्री पद की शपथ जो मंत्री हैं वो ले सकते हैं। चार चेहरों पर सियासी भविष्य जो है उसको लेकर सवाल खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं देश पर आतंकी हमले की एक बड़ी साजिश का खुलासा हुआ है। अलग अलग जगहों से गिरफ्तार छह आतंकियों ने कई शहरों तक विस्फोटक पहुंचाने का दावा किया है।
कई राज्यों की पुलिस अब इस पूरी साजिश के तार जोड़ने में जुटी है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि आखिरी वक्त में पर्दाफाश होने से आतंकी धमाके से देश बाल बाल बच गया। इन आतंकियों में पहला नाम है जान मोहम्मद शेख का, जो मुंबई का रहने वाला है। उसे पुलिस ने राजस्थान के कोटा में गिरफ्तार किया। इस गैंग का दूसरा चेहरा है अबू बक्र, जो यू पी के बहराइच का रहने वाला है, उसे दिल्ली से पकड़ा गया है। तीसरा शख्स ओसामा है, इसे भी दिल्ली में ही गिरफ्तार किया गया। चौथा नाम मूलचंद उर्फ लाला का है, ये यू पी के रायबरेली का रहने वाला है। पांचवा नाम प्रयागराज का जिशान कमर और छठा चेहरा लखनऊ का आमिर जावेद है। यानी कि जो चार चेहरे हैं वो uttar pradesh से गिरफ्तार किए गए हैं। ऐसे में uttar pradesh सरकार पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है, साथ ही साथ प्रशासन भी पूरी तरह से अलर्ट नजर आ रहा है। पुलिस के मुताबिक देश के कई शहरों में विस्फोटक पहुंच चुका था, यू पी की रेकी हो चुकी थी, महाराष्ट्र की रेकी करने वाले थे। जान मोहम्मद मुंबई से यू पी जाते वक्त पकड़ा गया। जान मोहम्मद यू पी से विस्फोटक लेने जा रहा था। धमाके के लिए uttar pradesh पर सबसे ज्यादा फोकस था। कई राज्यों की पुलिस अब भी इसमें जांच में लगी हुई है कि विस्फोटक किन शहरों में पहुंचा, इस साजिश में कुल कितने आतंकी शामिल थे। फिलहाल पुलिस को आतंकी ओसामा के दो रिश्तेदारों की तलाश है। बताया भी जा रहा है कि हुमैद आतंकी ओसामा का चाचा है। हुमैद के जिम्मे आई ई डी पहुंचाने का काम था। दूसरा संदिग्ध उबैदुर रहमान है, जो ओसामा का पिता है। सूत्रों के मुताबिक उबैदुर रहमान दुबई में हो सकता है। ये I S I के सीधे संपर्क में है। ओसामा से पूछताछ और चैट से यह खुलासा हुआ है कि सूत्रों की माने तो पहले I S I के टारगेट पर यू पी था, उसके बाद महाराष्ट्र। दरअसल दाऊद ने पूरी साजिश ही उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई ब्लास्ट के पैटर्न पर रची थी। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक बड़े आतंकी हमले से पूरा देश बाल बाल बचा है। वक्त रहते खुफिया एजेंसियों ने छानबीन की और अलर्ट मोड पर रहकर काम किया, जिसकी वजह से छह आतंकी जो हैं वो पकड़े गए हैं। इनके रिश्तेदारों की भी तलाश की जा रही है और दाऊद का नाम इसमें सबसे पहले सामने आ रहा है। उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई ब्लास्ट की तरह ऐसी ही साजिश रची गई थी, लेकिन इससे दिल देश बाल बाल बचा हुआ है और अब भी साजिश जो है वो नाकाम करने की कोशिश जोरों पर है। राजधानी दिल्ली के आतंकी मॉड्यूल का खुलासा होने के बाद अब uttar pradesh में अयोध्या के परिक्रमा मार्ग के किनारे ड्रोन मिलने से हड़कंप मच गया, जिसके बाद अयोध्या में हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है। साथ ही सुरक्षा और बढ़ा दी गई है। इस संदिग्ध ड्रोन को लेकर कैंट थाने में केस भी दर्ज किया गया है। ये बड़ी जानकारी। संदिग्ध ड्रोन का मामला सामने आने के बाद यू पी पुलिस ने पड़ताल शुरू कर दी है। अयोध्या में फिलहाल जगह जगह चेकिंग चल रही है और हर आने जाने वाह, वाले वाहन को रोककर उसकी तलाशी भी ली जा रही है।
कल अलग अलग जगहों से गिरफ्तार छह आतंकियों के दाऊद कनेक्शन को लेकर बड़ा खुलासा हुआ था, जैसा कि इससे पहले भी मैंने बताया। और दिल्ली पुलिस के सूत्रों ने बताया है कि प्रयागराज से गिरफ्तार आतंकी के पास से मिली दो आई ई डी को डिस्पोज ऑफ किया जा सकता है। पुलिस ने आई ई डी के अलावा दो ग्रेनेड, दो पिस्तल और करीब पचास कारतूस बरामद किए हैं। वहीं यू पी ए टी एस ने राज्य से कुल छह आतंकियों को पकड़ने का दावा किया। मंगलवार को छह में से तीन आतंकियों को यू पी से गिरफ्तार किया गया था। यू पी ए टी एस ने बुधवार को तीन और गिरफ्त में लिए। गिरफ्तार संदिग्ध आतंकी अबू बर्क यू पी के बहराइच का रहने वाला है। अबू बर्क के परिजनों के मुताबिक वो कुछ दिन पहले ही जमात में शिरकत करने के लिए दिल्ली गया था। यानी कि सबसे ज्यादा दहलाने की जो साजिश थी वो uttar pradesh को थी। दाऊद का नाम इसमें शामिल हो रहा है। यू पी ए टी एस पूरी तरह से सक्रिय है। अब भी यू पी पुलिस पूरी तरह से एक्शन मोड में नजर आ रही है। अयोध्या पर सबसे ज्यादा फोकस किया जा रहा है। अयोध्या में जो परिक्रमा मार्ग है उसे पूरी तरह से बंद कर दिया गया है, क्योंकि वहां पर संदिग्ध ड्रोन मिलने से पूरे इलाके में सनसनी का माहौल बना हुआ है। ऐसी तमाम जो तस्वीरें हैं वो सामने आ रही हैं। लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि आने वाले समय में बड़े त्योहार भारत में उसकी तैयारी पूरे बाजार में हो रही थी, तो ऐसे में इतनी बड़ी साजिश को नाकाम करना वाकई अगर देखा जाए तो खुफिया एजेंसियों के लिए काबिल तारीफ है, वरना बड़ा हादसा हो सकता था अगर वक्त रहते जानकारी नहीं जुटाई जाती, वक्त रहते कार्रवाई नहीं की जाती। वहीं Uttarakhand पुलिस ने माओवादी भास्कर पांडे को अल्मोड़ा से गिरफ्तार कर प्रदेश से माओवाद को पूरी तरह से खत्म कर दिया है। प्रदेश के डी जी पी अशोक कुमार ने कहा है कि भास्कर पांडे कुमाऊं में ट्रेस किए गए माओवादियों में सबसे आखिरी था और अब उसे भी गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्होंने कहा कि दो हज़ार चार से दो हज़ार सोलह सत्रह तक के बीच में चौबीस माओवादियों को चिन्हित किया गया और भास्कर पांडे आखिरी माओवादी था जिसे चिन्हित किया गया था, जिसे भी अब गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको जानकारी दे दें कि Uttarakhand का सबसे वरिष्ठ माओवादी लीडर पिछले दिनों ज्वाइंट एक्शन में गिरफ्तार किया गया था। तो देहरादून में आखिरी माओवादी भास्कर पांडे को गिरफ्तार कर लिया गया है। Uttarakhand में माओवाद पूरी तरह से खत्म होता हुआ नजर आ रहा है, ऐसी जानकारी मिल रही है। दरअसल Uttarakhand पुलिस ने कल माओवादी भास्कर पांडे को अल्मोड़ा से गिरफ्तार कर प्रदेश से माओवादों को पूरी तरह से खत्म करने की अब कवायद जो है उसे पूरा कर लिया है। प्रदेश के डी जी पी अशोक कुमार ने कहा है कि भास्कर पांडे कुमाऊं में ट्रेस किए गए माओवादियों में सबसे आखिरी था और अब उसे भी गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्होंने कहा कि दो हज़ार चार से दो हज़ार सोलह सत्रह तक के बीच में करीब चौबीस माओवादियों को चिन्हित किया गया और भास्कर पांडे आखिरी माओवादी था जिसे चिन्हित किया गया था। अब उसकी गिरफ्तारी हो चुकी है। आपको बता दें कि Uttarakhand का सबसे वरिष्ठ माओवादी लीडर पिछले दिनों ज्वाइंट एक्शन में गिरफ्तार कर लिया गया था। सिर्फ भास्कर पांडे बचा था जिसकी गिरफ्तारी भी अब हो गई है।
मैं तो कहूँगा कि कुमाऊं में जो भी माओवाद के ट्रेस थे वो ख़त्म समझा जाए, क्योंकि आखिरी वांछित माओवादी था जिसको हमने पकड़ा है। और हमारे यहाँ जो इतिहास रहा दो हज़ार चार से शुरू हुआ, सत्रह का आखिरी मुकदमा था। ये दोबारा से रिवाइव करने की कोशिश कर रहा था। कुल चौबीस हमारे यहाँ माओवादी प्रकाश में आए, उनमें से आखिरी था जो ये वांछित था, ये पकड़ा गया। अब मेरे ख्याल से अब कोई और गतिविधि होनी नहीं चाहिए, यद्यपि ये उसको दोबारा जिंदा करने का प्रयास कर रहा था।
और भी लोग हो सकते हैं तो लगता है कि।
मुझे उम्मीद कम है, क्योंकि जिस तरह से हमने चुन चुन के आइडेंटिफाई करके जितने हार्डकोर थे वो तो हंड्रेड परसेंट अकाउंट फॉर हो गए।
आम आदमी पार्टी ने हाल ही में Uttarakhand को आध्यात्मिक राजधानी बनाने के लिए एक वेबसाइट लॉन्च कर आम जनता के सुझाव मांगे थे। इसी कड़ी में आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता नवीन पिरशाली ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि पिछले चार दिनों में एक डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए करीब पच्चीस हजार से ज्यादा लोग हमसे जुड़ चुके हैं और अब तक जनता की ओर से हमें करीब बाईस हजार से ज्यादा सुझाव भी मिल चुके हैं। इसी को लेकर अब हम उन्हें महत्वपूर्ण सुझाव पर आगे के लिए सेल्फी विद टेम्पल अभियान शुरू कर रहे हैं और Uttarakhand की जनता से अपील करते हैं कि आपके शहर, गांव या मोहल्ले में जहां कहीं भी आपके इष्ट देवता देवी का मठ है या कोई मंदिर है जो पौराणिक देवस्थल है, उसकी जानकारी सेल्फी विद टेम्पल के जरिए हमसे साझा करें, जिससे हमें Uttarakhand को आध्यात्मिक राजधानी बनाने में और भी आसानी हो। हम Uttarakhand की जनता से ये भी अपील करते हैं कि वो हमारा सहयोग करें। तो आम आदमी पार्टी का आध्यात्म जो है वो अब नजर आ रहा है। दरअसल अभी कल ही मनीष सिसोदिया जो हैं वो अयोध्या पहुंचे हुए थे और कल ही उन्होंने तमाम जो बयान हैं वो जारी किए हैं। उससे पहले उन्होंने तिरंगा यात्रा भी निकाली और इससे पहले वो रामलला के दर्शन करने के लिए अयोध्या भी पहुंचे थे। तो इन तीन दिन के दौरे में मनीष सिसोदिया लगातार आध्यात्म को लेकर और आस्था को लेकर लगातार बयानबाजी करते रहे और लोगों से कहते रहे कि असली रामराज आम आदमी पार्टी लेकर आएगी। अब इसकी तर्ज पर Uttarakhand में भी ऐसी तमाम तस्वीरें देखने के लिए मिल रही हैं। दरअसल आम आदमी पार्टी ने हाल ही में Uttarakhand को आध्यात्मिक राजधानी बनाने के लिए एक वेबसाइट लॉन्च कर आम जनता के सुझाव मांगे थे और इसी कड़ी में आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता नवीन पिरशाली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और चार दिनों में इसके डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए पच्चीस हजार से ज्यादा लोग जुड़ने का दावा किया है और कहा है कि अब तक हमें करीब बाईस हजार से ज्यादा सुझाव मिल चुके हैं और इसी की तर्ज पर उन महत्वपूर्ण सुझावों पर आगे के लिए सेल्फी विद टेम्पल अभियान शुरू करने जा रहे हैं। और Uttarakhand की जनता से अपील करते हैं कि शहर हो या गांव, मोहल्ला हो या कहीं भी इष्ट देव देवा देव देवती का मठ हो या कोई भी मंदिर हो, जो पौराणिक देवस्थल है, उसकी जानकारी सेल्फी विद टेम्पल के जरिए साझा करें, जिससे Uttarakhand को आध्यात्मिक राजधानी बनाने में आसानी हो। और Uttarakhand की जनता से ये भी अपील की जा रही है कि वो लगातार सहयोग करे। यानी अब आध्यात्म की तर्ज पर आम आदमी पार्टी जो है अपनी पकड़ मजबूत करना चाहती है।
देखिए, जब अरविंद जी का दौरा Uttarakhand का हुआ था, उन्होंने घोषणा की थी कि Uttarakhand को हम विश्व के हिंदू की आध्यात्मिक राजधानी बनाएंगे। उसके बाद कर्नल कोठियाल जी ने चार दिन पूर्व एक वेबसाइट लॉन्च की थी, spiritual capital Uttarakhand dot com. उसके माध्यम से हमने पूरे प्रदेश भर से लोगों से सुझाव और समर्थन मांगा था। पिछले चार दिनों में हमें Uttarakhand की जनता का अपार समर्थन मिला और उसको देखते हुए अभी तक हमारे पास लगभग पच्चीस हजार लोगों ने इस मुहिम को, इस कॉन्सेप्ट को अपना समर्थन दिया है और लगभग लगभग नहीं बाईस हजार नौ सौ छिहत्तर सुझाव अभी तक आए हैं, जिन सुझावों में प्रमुखता से ये था कि Uttarakhand में बहुत सारे मंदिर हैं, बहुत सारे देवी देवताओं के स्थान हैं, बहुत सारी जगहें हैं जिनके बारे में अभी लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं है।
ऊधम सिंह नगर के कीचा कोतवाली में आज नशे के खिलाफ कांग्रेसियों द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया, जिसमें कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के साथ ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। वहीं इस दौरान सभी ने सरकार और पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बता दें कि इस धरने का नेतृत्व पूर्व कैबिनेट मंत्री तिलक राज बेहड़ के द्वारा किया गया। इस दौरान पूर्व कैबिनेट मंत्री ने कहा कि किच्छा विधानसभा में अवैध नशे का कारोबार काफी तेजी से फैल रहा है। अगर इस धरने के इसके बाद भी अवैध नशे के कारोबार पर पुलिस ने अंकुश नहीं लगाया तो अपने कार्यकर्ताओं के साथ रुद्रपुर एस एस पी ऑफिस के सामने चौबीस घंटे की भूख हड़ताल पर बैठकर धरना दूंगा। और अगर एस एस पी ने भी कार्रवाई नहीं की तो हम नैनीताल में डी आई जी के ऑफिस पहुंचकर धरना देंगे। और जब तक पुलिस नशे के खिलाफ कोई ठोस कदम नहीं उठाती या कार्रवाई नहीं करती तब तक नशे के खिलाफ इस मुहिम को मैं यहीं जारी रखूंगा। वहीं मामले में किच्छा क्षेत्र के कोतवाल चंद्रमोहन ने बताया कि किच्छा क्षेत्र में नशे के खिलाफ एक मुहिम चल रही है, जिसमें अभी तक काफी बड़ी संख्या में कच्ची शराब की भट्टियां नष्ट कर दी गई। साथ में स्मैक गांजा बेचने वालों को बड़ी संख्या में जेल भेजा जा चुका है और आगे भी पुलिस नशे के खिलाफ कार्रवाई करती रहेगी। तो ऊधम सिंह नगर में ये जोरदार प्रदर्शन यहाँ किया गया है। कांग्रेसियों ने नशे के खिलाफ ये प्रदर्शन किया और कहा कि अवैध नशे के लिए कांग्रेसियों ने मुहिम चलाई है और जब तक ये मुहिम सही साबित नहीं होती तब तक ये धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। एस एस पी कार्यालय भी जाएंगे और अगर एस एस पी द्वारा भी इस पूरे मामले को लेकर कोई निजात नहीं मिलती तो डी आई जी ऑफिस भी जाएंगे, क्योंकि ऊधम सिंह नगर में लगातार नशे का कारोबार बढ़ रहा है और युवा जो है काफ़ी संख्या में नशे की जद में जा रहे हैं। हालांकि पुलिस द्वारा ये ज़रूर कहा जा रहा है कि वो लगातार इसको लेकर अभियान चला रहे हैं और जो भी ऐसे लोग हैं जो स्मैक या गांजे की तस्करी करते हैं उनको गिरफ्तार भी किया जा रहा है। साथ ही साथ आबकारी विभाग लगातार अवैध भट्टियों को नष्ट कर रहा है।
कि आप सबकी जानकारी में है कि नशे का कारोबार इस क्षेत्र के अंदर बढ़ रहा है। किच्छा के अंदर भी बुरे हालात हैं। मुझसे कई महिलाएं मिली हैं, बच्चों को लेकर, भविष्य को लेकर चिंतित है कि बच्चों का भविष्य क्या होगा। नौजवानी नशे में जा रही है, नौजवान नशा कर रहा है और ऐसा नशा है, स्मैक से लेकर गंदे गंदे नशे हैं जिनका नाम कभी नहीं सुना। तो उसके खिलाफ उसके अंदर जो नशे का कारोबार है वो बगैर पुलिस की मिली भगत के नहीं हो सकता। उसमें कहीं ना कहीं पुलिस का संरक्षण है। मुझे पुलिस के लोगों ने भी ऑफ the record बताया है कि साहब पुलिस बिकवाती है, पैसे लेती है, महीना लेती है, और कल डी I जी ने भी इस बात को माना है। तो उसको लेकर हम धरने पे हैं। आज हमारा दो घंटे का सांकेतिक धरना है। अगर ये पुलिस नहीं सुधरेगी तो हम इसको और आंदोलन के रूप में इसको हम तेज करेंगे और प्रत्येक बस्तियों में, वार्डों में जाकर हम इसका आंदोलन का आगाज़ करेंगे। तो ये आज हमारा सांकेतिक है। पुलिस सुधर जाए, इस काम को बंद कराए। जो महीना लेती है पुलिस को सब जानकारी कि इसमें कौन बेचता है, कहाँ कहाँ नशा बिकता है, सब जानती है पुलिस। अब देंगे समय, अभी तो बातचीत होगी, आंदोलन के रूप में इसको चलाएंगे।
हमारे मोहल्ले में स्मैक का बहुत कारोबार हो रहा है। वो लोग बाग बहुत बेच रहे हैं। आने वाली छाई सारी बिगड़ रही है। सारे दिन नशा पी पी के अपने घरों से सिलेंडर लो, बर्तन लो, मारपीट घर में कर रहे हैं महिलाओं के साथ, माता बहनों। एक एक साल पहले भी हमने संघर्ष किया। एक साल हम महिला मंगल दल की मैं अध्यक्ष बनाया गया मुझे। सारी स्मैक हमने किच्छा की बंद करा दी थी। उस समय पुराने वाले कोतवाल साहब थे, उन्होंने हमारा पूरा सहयोग किया, ऐसा साई थे उन्होंने दिया सारा। हमने मतलब का ये स्मैक बंद करा दी थी, लेकिन अब तो इतनी बिक रही है दड़े मैदान, पुलिस कोई ऑब्जेक्शन नहीं ले रही है इसके खिलाफ।
पुलिस के द्वारा उच्च अधिकारियों के आदेशानुसार लगातार नशे के खिलाफ कार्रवाई की जाती की जा जा रही है। इससे पहले, इस पूर्व से पहले भी अभी तक हम स्मैक में करीब छब्बीस लोगों को जेल भेज चुके हैं। करीब नौ किलो चरस हमने बरामद कर कर ली है। करीब पाँच सौ ग्राम स्मैक बरामद कर ली है और दारू में हमने करीब साठ लोगों को जेल भेजा है और दो हज़ार दो हज़ार दो सौ लीटर अवैध दारू बरामद की है। करीब एक लाख लीटर अवैध लाहन नष्ट किया है। पुलिस इसमें लगातार कार्रवाई कर रही है, भविष्य में लगातार कार्रवाई होती रहेगी। नशे के प्रति जो स्मैक की इसमें है, ये हम मेरी पब्लिक से यही अनुरोध है, पब्लिक जागरूक रहें, सूचना दें इस संबंध में, ताकि और अधिक से अधिक कार्रवाई।
अगले साल होने वाले यूपी विधानसभा चुनाव में कांग्रेस महासचिव और यूपी प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा रायबरेली या अमेठी की किसी भी सीट से मैदान में उतर सकती हैं और अगर ऐसा हुआ तो प्रियंका गांधी परिवार की पहली सदस्य होंगी जो विधानसभा चुनाव लड़ेंगी। इससे पहले गांधी परिवार के सभी सदस्यों ने सिर्फ लोकसभा चुनाव लड़ा है। सूत्रों की माने तो प्रियंका की पहली पसंद अमेठी है, क्योंकि वहां राहुल गांधी की हार का बदला लेने के लिए अमेठी में लोकसभा चुनावों की जमीन तैयार किया जाएगा, जिससे स्मृति ईरानी को दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनावों में चुनौती दी जा सके। अब आपको बता दें कि रायबरेली या अमेठी ही क्यों, राजनीतिक जानकारों का कहना है कि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में अमेठी से राहुल गांधी के चुनाव हार जाने के बाद वहां गांधी परिवार का दबदबा कुछ कम हुआ है। वहीं कांग्रेस चेयरपर्सन सोनिया गांधी की सेहत ठीक नहीं होने के चलते रायबरेली में भी गांधी परिवार का जनता से संपर्क कम हुआ है। ऐसे प्रियंका के चुनाव लड़ने से अमेठी और रायबरेली क्षेत्र की जनता के साथ कांग्रेस के संबंधों को मजबूती मिल सकती है। तो यूपी में विधानसभा चुनाव लड़ेंगी प्रियंका गांधी और ऐसा करने वाली वो अपने परिवार की पहली सदस्य होने जा रही हैं। रायबरेली या अमेठी उनकी पहली पसंद है, या तो वो रायबरेली से मैदान में उतरेंगी या फिर अमेठी से। लेकिन खबरों की माने तो प्रियंका गांधी की पहली पसंद अमेठी है, क्योंकि अमेठी में स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को पटकनी दी थी। तो ऐसे में दो हज़ार बाईस की तैयारी जो है दो हज़ार चौबीस के लिए की जाएगी। तो दो हज़ार बाईस में प्रियंका गांधी विधानसभा चुनाव लड़ेंगी अमेठी से और इसके बाद फिर दो हज़ार चौबीस में एक कड़ी टक्कर वो वहां स्मृति ईरानी को देती हुई नजर आएंगी, जो कि दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव होंगे। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।